हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विजय। आज हम सीखेंगे कि Max Heapify के एल्गोरिथम को कैसे लिखते हैं और क्या इसके पीछे लॉजिक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले क्या करते हैं, यहाँ पर एक एरे ले लूँगा मैं, ठीक है, जहाँ पर कुछ डाटा मैं यहाँ पर रखूँगा। फिर इसे क्या करूँगा, मैं मैक्स हीप बनाऊँगा। तो यहाँ पर देखिए कुछ वैल्यू ले रहे हैं, टू फाइव नाइन एटीन, और यहाँ पर इसको ट्वेल्व कर लीजिए, इसको फिफ्टीन कर लीजिए, और यहाँ पर यहाँ पर ट्वेंटी आ गया, ठीक है, यहाँ ट्वेंटी वन, थर्टी सिक्स और फोर्टी नाइन। ये कुछ वैल्यू ली मैंने, ठीक है, इनको मेरे को यहाँ पर मैक्स हीप बनाना है इनसे। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले क्या होगा, ट्वेल्व आएगा हमारा यहाँ पर, फिर आएगा आपका फिफ्टीन, फिर आ जाएगा आपका नाइन, फिर आ जाएगा आपका एटीन, ठीक है, इस तरीके से इसको मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूँ यहाँ पर ट्वेंटी, ट्वेंटी वन, थर्टी सिक्स और आपका फोर्टी नाइन, ठीक है। अभी आपको देखने से पता चल रहा है कि हमारे मैक्स हीप प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई नहीं कर रहा है। तो यहाँ पर इसको करवाएंगे कैसे सेटिस्फाई और फिर इसके एल्गो कैसे लिखेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमें पता है इसकी पोजीशन क्या है, वन है, ठीक है, इसकी पोजीशन क्या है, two three four five six seven और एट, ठीक है। तो इन सब की पोजीशन हमने यहाँ पर दे दी, ठीक है। अब देखिए हमें क्या करना है, सबसे पहले ये जो वैल्यू है, ठीक है, ट्वेल्व, इसको इसको इसके चाइल्ड से कंपेयर कराना है। और मैंने आपको इससे पहले वाली वीडियो में बताया था कि चाइल्ड कैसे निकालेंगे। अगर आपका ये आई पोजीशन है तो इसका लेफ्ट चाइल्ड जो होगा वो कहाँ पर होगा, टू इंटू आई में, और जो राइट चाइल्ड होगा वो कहाँ पर होगा, two into I plus one पे। अब देख लीजिए अगर इसकी वन पोजीशन है तो इसका चाइल्ड कहाँ पर है, two into I, two into I मतलब यहाँ पर सेकंड पोजीशन पे, और two into I plus one मतलब थर्ड पोजीशन पे, ठीक है। और आपको ये पता होगा कि यहाँ पर कोई भी पोजीशन आपको जब दी जाती है तो उसकी उसको टू से मल्टीप्लाई कराना बहुत आसान है। सिर्फ क्या करना है, लेफ्ट शिफ्ट लगाना है और आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा, टू से मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले मैं क्या करूँगा, यहाँ मैंने ट्वेल्व लिया, इसका मैंने लेफ्ट चाइल्ड निकाल दिया, इसका मैंने राइट चाइल्ड निकाल दिया। सबसे पहले मैं लेफ्ट चाइल्ड से कंपेरिजन करूँगा, ठीक है। और यहाँ पर मैं एक और वैल्यू ले लूँगा लार्जेस्ट, लार्जेस्ट, ठीक है। अब ये लार्जेस्ट क्या करेगा, जो लार्जेस्ट होगा उनको कंपेयर करेगा। मैं पहले ट्वेल्व और फिफ्टीन को कंपेयर करूँगा, ठीक है। और यहाँ पर कंपैरिजन में मुझे लार्जेस्ट जो मिलेगा उसको लार्जेस्ट कर दूंगा। तो यहाँ पर ये हमारा इस केस में अभी क्या है, लार्जेस्ट है, ठीक है, ये लार्जेस्ट है। उसके बाद देखिए मैं क्या करूँगा, जो लार्जेस्ट होगा और जो राइट चाइल्ड होगा हमारे रूट का राइट चाइल्ड, उन दोनों को कंपेयर करूंगा। उन दोनों में से जो लार्जेस्ट होगा उसको मैं लार्जेस्ट कर दूंगा। तो इस केस में हमारा 15 लार्जेस्ट है, तो 15 और 9 को कंपेयर करूंगा तो यहाँ पर मुझे 15 ही लार्जेस्ट मिलेगा। और फिर मैं क्या करूंगा, लार्जेस्ट को आई के साथ स्वैप कर दूंगा, जो हमारी आई होगा, यहाँ पर ये आई है और ये हमारा लार्जेस्ट है, इसको मैं स्वैप कर दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा आपका 15 इधर आ गया और ये आपका 12 यहाँ पर आ गया, ठीक है। और फिर से जैसे हमारे स्वैप हो जाएगा उसके बाद जो लार्जेस्ट वैल्यू थी ठीक है, जो कि थी ये सेकंड पोजीशन, इसमें मैं फिर से Heapify को कॉल कर लूँगा, ठीक है, मतलब फिर से वही ऑपरेशन लगाऊंगा कि इसके लेफ्ट चाइल्ड को इसके राइट चाइल्ड को कंपेयर करूँगा। तो ये कंपैरिजन कहाँ तक होगा, फिर इसमें लगेगा Heapify, ठीक है, फिर Heapify, इसमें फिर से Heapify लग गया, तो ये कौन सी पोजीशन बन गया, अब ये बन जाएगा आपका आई, ये बन गया आपका आई। और फिर इसके लेफ्ट चाइल्ड और राइट चाइल्ड की पोजीशन कैसे निकलेगी, टू इंटू आई, मतलब ये सेकंड पोजीशन पे है ना, टू इंटू आई मतलब फोर्थ पोजीशन, और two into I plus one fifth position, fourth और फिफ्थ इसके चाइल्ड हो गए। तो कंपेयर कर लेंगे ट्वेल्व को इसके लेफ्ट चाइल्ड से, तो इसमें लार्जेस्ट क्या बन गया एटीन, अभी तो लार्जेस्ट ये बना। और फिर इसके राइट लेफ्ट चाइल्ड को राइट चाइल्ड से कंपेयर कर रहा हूँ, तो लेफ्ट को राइट से कंपेयर करूँगा तो लार्जेस्ट क्या बन जाएगा, यहाँ से ये हटके बन जाएगा ये लार्जेस्ट, आपका ये लार्जेस्ट बन गया। एल ए आर लिख रहा हूँ, ठीक है, जगह नहीं बची तो एल ए आर लिखेंगे, यहाँ पर लार्जेस्ट बन गया। अब मैं क्या करूँगा, लार्जेस्ट को आई के साथ स्वाइप करा दूंगा, ठीक है, तो ये हमारा स्वाइप हो जाएगा, आपका ट्वेंटी आ गया ऊपर, सॉरी ट्वेंटी वन आ गया आपका ऊपर, फिफ्टीन आ गया आपका इधर, ठीक है। अब देखिए लार्जेस्ट क्या था, अब ये आपका लार्जेस्ट यही रहा, ये था लार्जेस्ट फिफ्टीन, और यहाँ पर हम लोग फिफ्टीन कर देंगे, पहले फिफ्टीन लिख लेते हैं, फिफ्टीन है ये, ये हमारा लार्जेस्ट है, एल ए आर लार्जेस्ट। अब देखिए लार्जेस्ट की पोजीशन क्या है, फिफ्थ पोजीशन है, फिफ्थ के चाइल्ड ही देखने पड़ेंगे मुझे। फिफ्थ का चाइल्ड क्या मिलेगा, two into two into I, मतलब यहाँ पर सिक्स सेवन एट्थ ये होगा, नाइन्थ और टेंथ, मतलब इसका जो चाइल्ड निकलेगा वो टेंथ पोजीशन निकलेगा, ठीक है, ये कोई एग्जिस्ट नहीं करता है, ठीक है, तो यहाँ पर इसको हम छोड़ देंगे, एग्जिस्ट नहीं करेगा तो छोड़ देंगे, ठीक है। अभी आप बोलेंगे कि यहाँ पर हमने यहाँ पर हमने जो ऑपरेशन किया, ठीक है, Heapify लगाया, इससे तो हमारा शॉर्ट ही नहीं हुआ, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर देखिए ये नाइन अभी मैक्सिमम हीप प्रॉपर्टी को फॉलो नहीं कर रहा है, ठीक है, एटीन ये फॉलो नहीं कर रहा है, तो यहाँ पर अभी हम Heap Sort को अप्लाई नहीं कर रहे, ये सिर्फ Heapify है, ठीक है। अब Heap Sort क्या करेगा, आपका जो ये नॉन लीफ नोड होंगी, ठीक है, जैसे आपके नॉन लीफ नोड कहाँ पर है, एटीन आपके नॉन लीफ नोड है, नाइन आपके नॉन लीफ नोड है, ट्वेंटी वन आपके नॉन लीफ नोड है, फिफ्टीन आपके नॉन लीफ नोड है, इन सब में क्या करेगा, Heap Sort को लगाएगा, Heapify को लगाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर Heapify जब लगाएगा तो ये सब के सब क्या हो जाएंगे, वो अपना आप सॉर्ट हो जाएंगे, ठीक है। तो देखिए जो मैंने आपको बताया इसको मैं आपकी लिख लेता हूँ एल्गोरिदम की मदद से, ठीक है। सबसे पहले तो मुझे मैक्स हीप कॉल कराना है, तो यहाँ पर मैक्स हीप, Max Heapify, और इसमें हमारा पास क्या होगा, हमारा जो सबसे पहले एरे पास हो जाएगा और फिर आई पास हो जाएगा, क्योंकि मैंने आई लिया है तो यहाँ पर आई पास हो जाएगा, मतलब पोजीशन कौन सी है वो पास हो जाएगी, ठीक है। फिर हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले उसका लेफ्ट चाइल्ड निकालेंगे। लेफ्ट चाइल्ड कैसे निकलेगा, टू इंटू आई, ठीक है, और फिर राइट चाइल्ड कैसे निकलेगा, राइट चाइल्ड निकलेगा two into I plus one, ठीक है, दोनों निकल गए। फिर मुझे क्या करना है, सबसे पहले लेफ्ट साइड से मैं कंपेयर कर रहा था, लेफ्ट साइड से कंपेयर करूंगा तो यहाँ लिखूंगा लेफ्ट अगर छोटा होता है किससे, लेंथ से, बी की लेंथ से, क्यों कर रहा हूँ ऐसा? क्योंकि यहाँ पर देखिए, मान लीजिए हमारे जैसे 15 के केस में हो रहा था, इसकी जो चाइल्ड थे वो टेंथ पोजीशन आ रहा था और राइट चाइल्ड एलेवेंथ पोजीशन पर आ रहा था, जबकि इसकी जो लेंथ है वो 80 तक है, ठीक है। अगर आपका जो चाइल्ड है, लेफ्ट चाइल्ड और राइट चाइल्ड आपकी लेंथ से बड़ी आ जाते हैं, बड़े आ जाते हैं, तो इस केस में मतलब हम नहीं कर सकते Heapify, मतलब उसका चाइल्ड एग्जिस्ट नहीं करता है, ठीक है। जब लेंथ ही एट है तो उसका जो चाइल्ड है टेंथ और एलेवेंथ पोजीशन पर आ रहा है, मतलब वो है ही नहीं, ठीक है। तो इस केस में यहाँ पर मैं सबसे पहले ये कंडीशन चेक कराऊंगा कि उसकी लेंथ से बड़ा तो नहीं है उसका लेफ्ट और राइट चाइल्ड कहीं, ठीक है, क्योंकि क्या पता हमारी जो हमें डाटा दिया गया हो उसमें सिर्फ एक ही नोड हो, तो लेफ्ट चाइल्ड और राइट चाइल्ड एग्जिस्ट ही ना करता हो, ठीक है। तो उसके लिए भी यहाँ पर मैं कंपेयर करवा रहा हूँ। तो सबसे पहले क्या करेंगे, जो बी का लेंथ होगा, मतलब जो हमें एरे पास किया गया उसके लेंथ से लेफ्ट चाइल्ड पता होना चाहिए, उससे छोटा होना चाहिए या उसके बराबर होना चाहिए, ठीक है। और साथ ही साथ क्या होना चाहिए, और साथ ही साथ आपके जो बी के लेफ्ट की वैल्यू है वो बड़ी होनी चाहिए बी की आई वाली वैल्यू से, मतलब जो आई हमने रूट लिया था, ठीक है, यहाँ पर हम आई ले रहे थे ना, आई हमारा इसको ले रहे थे रूट को, उसके लेफ्ट चाइल्ड से बड़ा होना चाहिए। अगर ऐसा होता है तो हम लोग क्या करेंगे, जो हमारा लेफ्ट चाइल्ड होगा उसी को लार्जेस्ट बना देंगे, ठीक है। अगर ऐसा होगा तो हम किसको बना देंगे लार्जेस्ट, आपके लेफ्ट को लार्जेस्ट बना देंगे। और अगर ऐसा नहीं होता है, एल्स वाले केस में क्या करेंगे, जो लार्जेस्ट होगा वो क्या बना रहेगा, वो रूट ही बना रहेगा, मतलब आई ही बना रहेगा, ठीक है। उसके बाद हम लोग कंडीशन क्या चेक करा रहे हैं, राइट से भी कंपेयर करवा रहे थे, और राइट को किससे कंपेयर करा रहे थे, लार्जेस्ट से। तो यहाँ पर सबसे पहले तो ये देखेंगे कि लार्ज राइट एग्जिस्ट करता भी है नहीं, क्योंकि हो सकता है कि हमारा जो ट्री है उसका लेफ्ट तो है लेकिन राइट है ही नहीं, तो कंपेयर क्यों करें, ठीक है, क्योंकि एंड में दोनों कंडीशन ट्रू होनी चाहिए, ये भी ट्रू होनी चाहिए और ये भी ट्रू होनी चाहिए, तभी ये दोनों कंडीशन ट्रू होंगी तो ये वाली स्टेटमेंट चलेगी, ठीक है। तो यहाँ पर राइट क्या होना चाहिए, सबसे पहले छोटा होना चाहिए और बराबर होना चाहिए बी डॉट लेंथ के, ठीक है, लेंथ से छोटा होना चाहिए, और जो राइट की वैल्यू है वो क्या होनी चाहिए, लार्जेस्ट से बड़ी होनी चाहिए। तो बी का जो राइट है वो बड़ा होना चाहिए बी के लार्जेस्ट से, क्योंकि यहाँ पर क्या होगा देखिए, लार्जेस्ट या तो लेफ्ट बन जाएगा या तो आई बन जाएगा, ठीक है। अगर ये कंडीशन फॉल्स हो गई तो लार्जेस्ट आई बन जाएगा, मतलब रूट बन जाएगा, रूट से कंपेयर कर लेंगे, वरना लेफ्ट से कंपेयर कर लेंगे, ठीक है। अगर ये कंडीशन ट्रू हो जाती है, राइट बड़ा है और जो लेंथ है वो भी छोटी है राइट की, तो हम लोग लार्जेस्ट किसको बना देंगे, राइट को बना देंगे, और यहाँ पर ये एंड हो जाएगा। फिर क्या करना है, फिर ये चेक करना है कि इफ़ जो लार्जेस्ट है नॉट इक्वल टू होना चाहिए आई के, मतलब रूट के इक्वल नहीं होना चाहिए ना, अगर इक्वल होता है तो वो अपनी पोजीशन पे ठीक पोजीशन पे है, इसको स्वाइप करने का कोई मतलब नहीं बनता है, ठीक है। आप स्वाइप कर भी देंगे तो कोई पता थोड़ा चलेगा, 25 को आपने 25 से ही स्वाइप करा दिया तो कोई फ़र्क पता चलेगा क्या, नहीं पता चलेगा ना, ठीक है। तो तब के लिए कंडीशन लिख रहे हैं, अगर लार्जेस्ट के बराबर नहीं होता है, अगर लार्जेस्ट आई के बराबर नहीं होता है, ठीक है, तो हम लोग क्या करेंगे, स्वैप करा देंगे। किसको करेंगे स्वैप? सबसे पहले जो बी का आई होगा, मतलब आई जो पोजीशन होगा, ठीक है, रूट होगा हमारा, उसको हम लोग स्वैप करा देंगे बी के लार्जेस्ट से, चाहे वो लेफ्ट चाइल्ड हो या फिर राइट चाइल्ड हो, उसके लार्जेस्ट से स्वैप करा देंगे। और स्वैप कराने के बाद क्या करूँगा मैं, फिर से मैक्स हीप करा दूंगा और Max Heapify को कॉल करा दूंगा। Max Heapify में वैल्यू कौन सी जाएगी, पहले बी जाएगा, हमारा एरे जाएगा और जो लार्जेस्ट वैल्यू है वो जाएगी, ठीक है। अब जैसी लार्जेस्ट वैल्यू जाएगी यहाँ से, जैसे लार्जेस्ट वैल्यू यहाँ से जाएगी तो फिर से Heapify में चली जाएगी, यहाँ पर Heapify में, और आई जो होगा, मतलब जो लार्जेस्ट वैल्यू थी वो फिर से क्या बन जाएगी, आई बन जाएगी। फिर उसके लेफ्ट चाइल्ड और राइट चाइल्ड निकालेंगे, जो कि हम कर रहे थे यहाँ पर, देखिए, ठीक है। अब हम नेक्स्ट वीडियो में क्या करेंगे, Heap Sort के एल्गोरिथम को लिखेंगे और फिर Heapify के साथ उसको मर्ज कराएंगे, तो आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ पर आपका जो हीप दिया गया है, आपको जो डाटा दिया गया है, ठीक है, वो आपका शॉर्टेड फॉर्म में आपको मिलेगा, ठीक है। यहाँ पर मैं आपका थोड़ा सा टाइम लेना चाहूँगा। यहाँ पर आपको स्क्रीन में हमारा चैनल दिखाई दे रहा होगा CS Geeks। यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, कोडिंग को पढ़ाते हैं, ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को पढ़ाते हैं, जैसे C, C plus plus, Java, Kotlin, Go, ये सब प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को हम पढ़ाते हैं। और हम लोग यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट फ्रेमवर्क्स के बारे में भी आपको बताते हैं, जैसे एंगुलर जे एस, व्यू जे एस, ठीक है। हम रेस्ट ए पी आईज़ के बारे में भी हमको बताते हैं कि रेस्ट ए पी आईज़ क्या होती हैं, ए पी आईज़ क्या होती हैं, किस तरह से काम करती हैं। तो अगर आपको इन सब चीज़ों में इंटरेस्टेड है तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और हमें फॉलो कर सकते हैं।